अगर आप इंडियन गैस यानी कि इंडियन ऑयल कंपनी की जो है गैस एजेंसी लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि गैस एजेंसी को लेके जो है लोगों के काफ़ी डाउट्स हैं और इसी के साथ आपको जो है सही तरीका इसमें बताया जाएगा कि किस तरह से आपको अप्लाई करना है, कितना प्रॉफिट आपको हो सकता है, इन्वेस्टमेंट कितना करना होगा और कितनी तरह की जो है इंडियन गैस जो है एजेंसी प्रोवाइड करता है। और जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स है जो जानना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है, रूल्स एंड रेगुलेशंस, वो पूरी डिटेल से आज आपको बताया जाएगा। ये पूरा वीडियो देखने के बाद आपके सारे डाउट्स है जो क्लियर हो जाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप किए पूरा देखिए ताकि आपको मिल सके Right information. नमस्कार आदाब, सत श्री अकाल, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके ही चैनल Right information में। तो इंडियन ऑयल जो कंपनी है वो इंडिया की सबसे बड़ी ऑयल कंपनी है। पेट्रोलियम इंडस्ट्री में जो अगर देखेंगे सबसे बड़ी कंपनी है, सबसे ज़्यादा पेट्रोल पंप भी इस कंपनी की है और सबसे ज़्यादा जो है गैस एजेंसी भी इसी कंपनी की है। स्पेशली अगर आप रूरल एरियाज़ में देखेंगे तो सबसे ज़्यादा गैस एजेंसी आपको इसी की मिलेगी और इसी के साथ रेवेन्यू वाइज भी ये सबसे बड़ी कंपनी मानी जाती है। तो सबसे पहले इस कंपनी की जो है गैस एजेंसी लेने के लिए क्या बेसिक रिक्वायरमेंट्स है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो फर्स्ट जो है इंडियन सिटीजन होना चाहिए जो भी इसमें अप्लाई करता है, टेंथ पास उसकी एटलीस्ट की होनी चाहिए और एज जो है उसकी 21 साल से लेकर 60 साल के बीच होनी चाहिए और उसी के साथ उसका कोई भी जो है क्रिमिनल बैकग्राउंड या कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड वगैरह ना हो। तो ये जो है इसकी बेसिक रिक्वायरमेंट्स है, ये आपको फुलफिल करनी होगी। तो अब जान लेते हैं कितनी तरह की एजेंसी ये प्रोवाइड करती है। तो देखिए, सबसे पहले जो है रूरल गैस एजेंसी आती है, जिसमें क्या रहता है कि आप गांव या कस्बे वगैरह में जो है ये अप्लाई कर सकते हैं और वहाँ पे जो है ये ले सकते हैं। सेकंड इसमें जो है अर्बन गैस एजेंसी आती है। इसमें क्या रहता है कि आप जो है सिटी के अंदर ये जो है गैस एजेंसी ओपन कर सकते हैं। वहाँ पे म्यूनसिपलिटी का जो भी एरिया रहता है और जो भी स्पेसिफिक एरिया आपको दिया जाता है वहाँ पे आप अपनी सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं। थर्ड जो है इसमें अर्बन प्लस रूरल एरिया भी आता है। इसमें क्या रहता है कि दोनों एरिया आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। ये आप शहर के नज़दीक ओपन कर सकते हैं तो शहर का एरिया भी आपको मिल जाता है और इसके साथ साथ जो भी आसपास के गाँव वगैरह रहते हैं वो एरिया भी जो है इसमें आपको प्रोवाइड किया जाता है। लास्ट में आती है इसमें दुर्गेश वितरक, ये हिल स्टेशन एरियाज जो माने जाते हैं वहाँ पे जो है ये दी जाती है। तो ये चार तरह की एजेंसी जो है ये प्रोवाइड करती है। तो अब स्पेस के बारे में जान लेते हैं कि ये एजेंसी लेने के लिए मिनिमम आपके पास जो है कितनी स्पेस होनी चाहिए। देखिए, आपके पास जो मिनिमम है 25 बाय 30 मीटर का प्लॉट होना चाहिए, ये मिनिमम रहेगा। इस स्पेस में आपको क्या-क्या करना होगा, आपको जो है एक आपका ऑफिस बनाना होगा, उसी के साथ आपका एक गोडाउन भी रहेगा और साथ में ही आपका इसका अंदर जो है पार्किंग एरिया भी होगा। तो मिनिमम जो है आपके पास इतनी स्पेस है तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं।
तो अब इसके प्रॉफिट की बात कर लेते हैं कि किस तरह से आपको इसमें जो है प्रॉफिट होता है। देखिए, प्रॉफिट की कैलकुलेशन यहाँ नहीं की जा सकती क्योंकि वो एरिया पे डिपेंड रहता है कितना बड़ा एरिया आपको मिला है, कितने ज़्यादा कस्टमर्स जो हैं आपके हैं। मगर इसमें मैं आपको एक क्लियर कर दूं कि एक कमीशन दिया जाता है जो पचास रुपये से लेकर साठ रुपये के बीच रहता है, वो पर सिलेंडर रहता है। यानी कि जितने ज़्यादा कनेक्शन होंगे, जितने ज़्यादा कस्टमर्स होंगे, उतना ज़्यादा प्रॉफिट आप इसमें अर्न कर सकते हैं। पर नो डाउट गैंस एजेंसी में आपको पता अच्छा खासा प्रॉफिट होता है। अगर आपको ये गैंस एजेंसी मिल जाती है लो इन्वेस्टमेंट में एक अच्छा खासा पैसा आप इसमें जो है कमा सकते हैं। तो इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं कि कितना इन्वेस्टमेंट जो है आप इसको इसमें जो है करना होगा। सबसे पहले अगर आप ओपन कैटेगरी से हैं या ओबीसी कैटेगरी से हैं तो आपको जो है इसमें एक सिक्योरिटी डिपॉजिट देना होता है, यानी कि अर्बन एरिया के लिए पाँच लाख रुपए और रूरल एरिया के लिए चार लाख रुपए सिक्योरिटी डिपॉजिट देना होगा। ओबीसी में एक एक लाख रुपए ये कम हो जाएगा। इसी के साथ आपको जो वहाँ पे कंस्ट्रक्शन जो मैंने आपको बताया वो पूरा आपको करना होगा। और सबसे इम्पोर्टेंट इसमें रहती है वर्किंग कैपिटल, यानी कि जितने भी सिलेंडर्स वगैरह आपके पास कंपनी थ्रू आएंगे उनके लिए भी आपको पैसा चाहिएगा। तो अगर टोटल ये आप ये इन्वेस्टमेंट देखते हैं तो आपकी जो है पंद्रह लाख या बीस लाख रुपए तक भी ये जो है इन्वेस्टमेंट आपका जा सकता है। इसमें डिपेंड करता है कि आपकी कैसी लोकेशन है। और इसी के साथ अगर आप S C S T category यानी कि रिजर्व कैटेगरी से आते हैं तो वहाँ पे जो है आपको अर्बन के लिए जो है तीन लाख रुपए और रूरल के लिए जो है ढाई लाख रुपए सिक्योरिटी डिपॉजिट देना होता है, जो आपका रिफंडेबल रहता है। इसी के साथ सेम आपको कंस्ट्रक्शन भी वहाँ करना होगा, मगर कंस्ट्रक्शन के लिए आप जो है कंपनी से फिनेंशियल हेल्प ले सकते हैं, वो आपका उसके लिए लोन करवा देगी। और इसी के साथ वर्किंग कैपिटल भी आपको वहाँ चाहिए, तो वर्किंग कैपिटल अगर आप लगाना चाहते हैं खुद से लगा सकते हैं, अदरवाइज़ वो भी जो है कंपनी आपकी लिमिट जो है बैंक से बनवा देगी। एक साल बाद आपको वो जो है पर इंस्टॉलमेंट हंड्रेड इंस्टॉलमेंट में वो जो पूरा आपका लोन होगा वो आपको धीरे धीरे करके पे करना होगा। तो अब इसकी स्टेजेस के बारे में बात कर लेते हैं कि इसका क्या प्रोसेस रहता है। ये नहीं रहता कि आज आपने अप्लाई किया और जल्दी आपको जो है गैंस एजेंसी मिल जाएगी। काफ़ी जो है आप मान सकते हैं टफ जो है इसकी स्टेजेस रहती है। तो इसमें सबसे पहले स्टेज आती है आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होता है। अप्लाई करने के बाद आपका ड्रॉ का सिलेक्शन होता है, यानी कि जिन्होंने भी अप्लाई किया उनमें से एक को ये ऑफर होती है। उसके बाद आता है डॉक्यूमेंट्स आपको जो है ऑफिस में सबमिट करने होते हैं। डॉक्यूमेंट्स में आपके जो रहते हैं टेंथ की मार्कशीट, आपकी कास्ट का सर्टिफिकेट, डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट और इसी के साथ एफिडेविट्स वगैरह इसमें रहते हैं। तो ये सारे ऑफिस में सबमिट करने हैं। वो फिर वेरिफिकेशन उनकी होती है, अगर सब सही निकलता है तो फील्ड वेरिफिकेशन होती है, आपकी लोकेशन वगैरह चेक की जाती है। अगर लोकेशन वगैरह आपकी बिल्कुल सही है तो उसके बाद जो है कंपनी आपको एल ओ I provide कर देती है। और उसके बाद आपको कुछ डिपार्टमेंट से एन ओ सीज़ भी लेनी होती है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से। एन ओ सी पूरी मिलने के बाद जो है आप ये अपनी एजेंसी स्टार्ट कर सकते हैं। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें इसमें क्लियर कर देता हूँ जो जानना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर इन बातों को आप फॉलो करेंगे तो आप जो है अप्लाई के बाद जो है आपका कभी रिजेक्शन नहीं हो पाएगा। तो देखिए, जब भी आप इसमें अप्लाई करते हैं तो ये ज़रूर देख लें ओरिजिनल टेंथ की मार्कशीट आपके पास है या नहीं है। और इसी के साथ अगर आप शेड्यूल कास्ट से बिलोंग करते हैं तो वहाँ पे आप सर्टिफिकेट पहले उसका बनवा लें, क्योंकि वो एप्लीकेशन की पहले की जो डेट रहेगी वही उस पर मान्य होगी। आधार कार्ड, पैन कार्ड भी आप अप्लाई करने से पहले अपने बनवा के रखें।
और सबसे इम्पोर्टेंट इसमें यह भी रहता है कि जो भी लैंड आप वहाँ पे डाल रहे हैं, जिस भी ज़मीन पे आप ये लगाना चाहते हैं, उसका जो है रिकॉर्ड बिल्कुल सही तरह से जो है आप एप्लीकेशन में डालें, यानी कि जो भी उसका नंबर रहता है, खसरा नंबर, खतौनी नंबर या प्लॉट वगैरह का जो भी नंबर रहते हैं, क्योंकि उसी प्लॉट पे आपको वो जो है अलॉट होगी और वो चेक करेंगे टाइम ऑफ फील्ड वेरिफिकेशन, तो वो भी आपको बिल्कुल सही डालना है। तो जो भी एफिडेविट्स वहाँ मांगे गए हैं, भी डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं, वो पूरे आपको जो है ऑन टाइम आपको वहाँ सबमिट करने होते हैं। उसमें आपको एक टाइम मिलता है, वो आपको मैसेज और मेल के थ्रू आपको बताया जाता है, तो वो आप टाइम टू टाइम चेक करते रहें। तो इन चीज़ों को अगर आप सही तरह से फॉलो करेंगे तो एक बार जो है आपका इसमें सिलेक्शन हो जाता है, तो आपका जो है रिजेक्शन होने के चांस जो है कम हो जाते हैं। तो अब बात कर लेते हैं कि इसमें आपको जो है कैसे अप्लाई करना है। अप्लाई करने से पहले मैं आपको क्लियर बोल दूं कि इसकी हज़ारों साइट जो है फेक बन चुकी है। डायरेक्ट नेट पे जाके कुछ भी सर्च मत करिए, किसी भी साइट पे जो है एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह मत भरिए। और इस चीज़ का ध्यान रखें, अगर कोई भी आपको जो है व्हाट्सअप पे आपके डॉक्यूमेंट्स मांगता है, फ़ोन कॉल करके आपसे कोई पैसे की डिमांड करता है, तो आप समझ लीजिए कि आपने किसी गलत जगह पे अप्लाई किया है और उनको जो है रिस्पॉन्स आप मत दीजिए। तो इन चीज़ का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपके साथ एटलीस्ट फ्रॉड नहीं हो पाएगा, क्योंकि हज़ारों लोगों के साथ गैंस एजेंसी के नाम पे डेली का जो है फ्रॉड होता है। इनकी जो ऑफिशियल साइट है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, उसी साइट से आप जाइएगा और जो साइट आप ओपन करेंगे उस जैसी सेम साइट्स भी काफ़ी जो है फेक बनी हुई है। तो वहाँ पे जैसे ही आप ओरिजिनल साइट पे जाएंगे इस तरह का सरफेस ओपन होगा। तो सबसे पहले आप देख पा रहे होंगे स्टार्टिंग में जो है आपको एडवर्टाइजमेंट नज़र आएंगी, तो वहाँ पे आप चेक कर लीजिए। जैसे कि अब जिस भी स्टेट के आगे न्यू लिखा आया है, समझ लीजिए वहाँ के लिए ओपनिंग चल रही है। तो अभी आप देख सकते हैं केरल के लिए, हिमाचल प्रदेश, कुछ मध्य प्रदेश और कुछ जो है गुजरात में भी ओपनिंग्स आई हुई थी, तो आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपके स्टेट का नाम वहाँ नहीं आया तो आपको वेट करना होगा। तरीका यही है, यहीं पे आप आके चेक कर सकते हैं। इसी के साथ पूरे इंडिया में जब एडवर्टाइजमेंट निकलती है तो उसके लिए जो है अलग-अलग न्यूज़पेपर में भी ऐड आती है, सभी स्टेट्स के लिए एक साथ जो है एप्लीकेशन निकाली जाती है, तो वो आप न्यूज़पेपर में चेक कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपको चैनल के थ्रू भी जब पूरी एडवर्टाइजमेंट आएगी आपको बता दिया जाएगा। तो अप्लाई आपको इसी साइट से करना है। तो इसके अलावा कोई भी और ज़रिया नहीं है गैंस एजेंसी लेने का, यही साइट है, यहीं से आपको अप्लाई करना है। तो आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, पूरी डिटेल आपको समझ आ गई हो, तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, उसके बारे में आपको बता दिया जाएगा। Take care, bye bye.